Hello students, welcome to GEOMETRY DEFENCE ACADEMY। तो sainik school के Admit Card लाइव हो चुके हैं, ठीक है। इस बार एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने Admit Card को डाउनलोड नहीं, ऐसा बोला admit card is live now. तो कैसे Admit Card डाउनलोड होंगे और कुछ खास बातें भी मैं आपको बता दूंगा कि कैसे पेरेंट्स को यहाँ पे ध्यान रखना है। सबसे ज़रूरी तो देखो है तैयारी, सबसे ज़रूरी तो है प्रिपरेशन, उसमें तो आपको जुटे रहना है, ठीक है। उससे और उसके साथ मैं बता दूं, तैयारी को जज करने का सबसे बेस्ट तरीका है हमारे सैंपल पेपर। आप जहां से भी पढ़ रहे हैं, आपने जितनी भी मेहनत कर ली, तमाम वीडियो कोर्स देख लिए, onlinecourse देख लिए, आपने एकेडमी से पढ़ लिए, बस अगर आपने इन पांच सेट्स पर अपने आप को और तोल लिया, अपना और मेजरमेंट कर लिया, तो फिर समझो कि आपकी तैयारी का सही एक्चुअल एग्जैक्ट लेवल आपको पता चलेगा। कैसे आपको सैंपल पेपर मंगानी है, इस नंबर पे कॉल करके बुक करिए। तीन से चार दिन में अभी भी भारत के किसी भी हिस्से में सैंपल पेपर पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो मतलब और, अ, एक दिन में दो सैंपल पेपर आराम से आप लगा सकते हैं, तो दो या तीन दिन में पांचों सैंपल पेपर लग जाएंगे। और कोई कमी होगी पाँच दस नंबर की, बीस नंबर की, तो वो आपकी दूर हो जाएगी। ये मैं बार बार कह रहा हूँ बच्चों से। अ, हॉस्टल के थ्रू जो बच्चों को तैयारी करनी है तो नेक्स्ट ईयर के लिए एडमिशन चालू है, बुक कर लीजिए अपनी सीट, क्योंकि सीट भरती जा रही है और बाद में ऐसा ना हो आपके लिए सीट भी ना मिले। एक अप्रैल दो हज़ार तेरह ये कक्षा छः के लिए डेट ऑफ बर्थ है, और एक अप्रैल दो हज़ार दस के बाद की ये कक्षा नौ के लिए है, ठीक है, क्लियर। चलिए लाइव भी तैयारी आप कर सकते हैं, हमसे लाइव क्लास कोचिंग आप ले सकते हैं। आ, आ, बेस्ट, आ, लाइव प्लेटफॉर्म आपको हमारी एकेडमी से मिलेगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये क्या है भाई, ये है all India Sainik school admit card की वेबसाइट, यहाँ से डाउनलोड होगा। AISSEE 2024 admit card is live. तमाम तरह की यहाँ पे एक पब्लिक नोटिस भी आया है। पब्लिक नोटिस क्या कहता है, देखिए ये कहता है कि वेरियस सेंटर पर एग्जाम होगा ये अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को। Admit Card आ गया है। Admit Card की कॉपी एक अपने पास सेव करके रख लेना आप, ठीक है। और Admit Card का मतलब ये नहीं है कि एडमिशन हो गया फिर बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। Admit Card पोस्ट के द्वारा नहीं भेजा जाएगा, ये सारी चीज़ें हैं। और एप्लीकेशन नंबर अगर आपको वो भी नहीं, अगर कोई फिर भी कोई दिक्कत है तो आप इस पर कॉल करके, इन्होंने नंबर दिए हैं अपने, इन पे कॉल करके या ईमेल आईडी पे इनको लिख के कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर आपको लग रहा है कि बहुत सारे बच्चों का मान के चलो किसी का Admit Card नहीं डाउनलोड हो रहा है, तो आप इस पर कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इन्होंने नंबर भी डाला है। और साथ में यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ये है Admit Card का इनका विंडो जो उन्होंने दी है। इस पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डलेगा आपका एप्लीकेशन नंबर, ठीक है, और यहाँ डलेगा डेट ऑफ बर्थ। अब अगर आपके पास एप्लीकेशन नंबर नहीं है फिर आपका नहीं हो सकता कुछ भी। आपको एप्लीकेशन नंबर दो जगह आया होगा, कहाँ पे देखिए कहाँ पे आया होगा, एक तो एक आया होगा आपका आ, मैसेज के थ्रू, जो आपने मोबाइल नंबर डाला है ना वहाँ पे मैसेज आया होगा, और एक आया होगा, या, या अगर मोबाइल का मैसेज नहीं तो आपने ईमेल आईडी डाली होगी, वहाँ पे आया होगा। और फिर भी कोई दिक्कत आती है, फिर भी मेरा मानना है फिर भी दोनों में कुछ नहीं है, तो आप क्या करिए, इनको, इनको मेल करिए, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ बच्चे का, पापा का नाम, इस तरह की सारी चीज़ें भेजिए। कुछ ना कुछ वो रसीद वगैरह होगी आपके पास, वो भेजिए इस मेल पे, तब वो यहाँ से वो इस मेल से वो हो जाएगा। ठीक है भाई, ये आप कर सकते हैं। चलिए अभी हम देखते हैं और क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी है इसमें। देखिए अगर मैं बात करूँ, यहाँ से आइए, ये देखो एडमिट कार्ड है। एडमिट कार्ड आप, मैंने कक्षा नौ का एडमिट कार्ड मैं आपको दिखा रहा हूँ, बच्चे का एडमिट कार्ड है। तो क्या-क्या इसमें चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें आएंगी भाई, नाम, रोल नंबर, पिताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी चीज़ें मैच कर लेनी है। फ़ोटो हो गया, ये सिग्नेचर हो गए, ठीक है, ये एग्ज़ाम का मीडियम हो गया, इंग्लिश का है कि हिंदी में, वो देख लेना आप। अट्ठाईस जनवरी को पेपर है ही, ठीक है। और आपका दो से लेके पाँच बजे तक है कक्षा नौ का, नाइन्थ का, और टू थर्टी से लेके, सॉरी, दो से लेके फोर थर्टी तक है कक्षा छः का, ठीक है, क्लियर। और यहाँ पे जैसे सेंटर हो गया, एग्ज़ाम सेंटर, एग्ज़ाम सेंटर में एग्ज़ाम सेंटर नेम, ठीक है, Kunjpura royal road, sector nine, Karnal, Haryana, ये हो गया सारा का सारा। सेंट थेरेसा कॉन्वेंट स्कूल, ठीक है भाई, करनाल। तो ये सारे आप एड्रेस आप चेक कर लेंगे। एंट्री गेट कितने बजे बंद हो जाएगा, डेढ़ बजे, ठीक है, डेढ़ बजे आपका एंट्री गेट बंद हो जाएगा। आगे देखते हैं और क्या इंस्ट्रक्शन है। ये अंडरटेकिंग है, सेल्फ डिक्लेरेशन अंडरटेकिंग। यहाँ पे बच्चे का नाम, जैसे यहाँ पे मैंने बच्चे का नाम दक्ष है तो दक्ष, रेजिडेंट ऑफ कहाँ का, जो भी इसका गांव है, जिला है, एड्रेस थोड़ा लिख देंगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना, गांव का नाम बस, गांव का नाम और ब्रैकेट में डिस्ट्रिक्ट लिख दो। I have read the instruction, read मैंने कर लिया पूरा, रेड इंस्ट्रक्शन आपने कर लिया। यहाँ पे क्या लिखा है, कैंडिडेट्स फोटो, यहाँ आएगा फोटो, और वही फोटो जो ये वाला, यही वाला फोटो लगेगा सेम, ठीक है, यहाँ पे लगाना है और ये पहले ही लगा लेना है, ठीक है, और उस पर क्रॉस साइन भी कर लेना है इस फोटो पर, ठीक। कैंडिडेट्स लेफ्ट थंब इंप्रेशन, तो यहाँ पे क्या करेगा, लेफ्ट थंब इंप्रेशन लगेंगे किसके, बच्चे के, ठीक है। यहाँ पे ऊपर पेरेंट्स के साइन हो जाएंगे और नीचे किसके होंगे, यहाँ पे साइन होंगे किसके, यहाँ पे साइन होंगे बच्चे के सिग्नेचर, लेकिन कब, एग्जाम सेंटर पर, एग्जाम सेंटर पर साइन होंगे ये, ठीक है भाई। चलो और भी देखते हैं, ये तमाम इंस्ट्रक्शन दे, दे रखी हैं। मैं इसको एक बार हिंदी में इसको ओपन कर लेता हूँ ताकि पेरेंट्स को अच्छे से समझ में आ जाए। ये रही इंस्ट्रक्शन पूरी, इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़ के जाना है। ये सामान आपको लेके जाना है, ठीक है। आईडी प्रूफ, प्रवेश पत्र आपको मिलेगा ही, एक बॉल पॉइंट पेन रखना, ठीक है। ये सारी चीज़ें इन्होंने दे रखी है।
अंडरटेकिंग वगैरह आपने करी दी है पूरी। और यहाँ पे कोई ख़ास अगर देखो ये रहा, ये चार चीज़ें मैं आपको, भाई पानी की बोतल ले जा सकते हैं, बॉल पॉइंट पेन ले जा सकते हैं, या एडमिट कार्ड रहेगा और एक आपका आईडी रहेगा, ठीक है। आईडी की ओरिजिनल, आईडी की ओरिजिनल रहेगी भाई, ठीक है। अच्छा नीचे आइए, अपना सेंटर वगैरह पहले ही अंडरटेकिंग वगैरह देखना, जांच कर लेनी है सेंटर वगैरह की। ये इन्होंने गोले बता रखे हैं कैसे भरना, एक गोला मान्य होगा, कई गोले मत भर देना, एक ही गोला मान्य होगा। और चार सेट आएंगे भाई, ए बी सी और डी, चार सेट आएंगे ए बी सी और डी कक्षा नौ के लिए। लेकिन अगर मैं कक्षा छः के लिए बात करूँ, ई एफ जी एच, ठीक है, चार सेट लेंगे कक्षा छः के लिए, ई एफ जी एच और ए बी सी डी कक्षा नौ के लिए, चार सेट ये मिलेंगे आपको। ये आपका आ, मोबाइल नंबर वगैरह लेके नहीं जाना है, इस तरह से है। हेल्प डेस्क है, आपको सारी चीज़ें इन्होंने दे रखी है, क्लियर। तो मैं, मेरा मानना है कि एडमिट कार्ड को अपना प्रॉपर करके तैयारी भी आपकी ज़रूरी है। देखो तैयारी भी ज़रूरी है। अभी फ़िलहाल तैयारी के क्या-क्या माध्यम है, तैयारी के देखो अनेक माध्यम हो सकते हैं, कक्षा नौ के बच्चों को बता रहा हूँ, लेकिन सबसे मुझे लगता है अब, अब सबसे स्पष्ट मेथड में बताऊँ, एक तो सैंपल पेपर मंगा लो, ये तो है ही। दूसरा, आप हमारे वीडियो कोर्स को भी अवेल कर सकते हैं, आप हमारे वीडियो कोर्स को अवेल कर सकते हैं। आप हमसे लाइव देखो नेक्स्ट बैच के लिए जिन बच्चों की, जिन बच्चों का नेक्स्ट ईयर का चांस है वो क्या कर सकते हैं, उनके लिए मैं एक चीज़ दिखाता हूँ आपको। वो, वो क्या कर सकते हैं भाई, वो इसको देखो ये, ये वाला लाइव के थ्रू तैयारी कर सकते हैं और वो हॉस्टल के थ्रू भी कोचिंग ले सकते हैं। बस आपकी डेट ऑफ बर्थ कितनी होनी चाहिए, डेट ऑफ बर्थ आपकी एक अप्रैल दो हज़ार तेरह, एक अप्रैल दो हज़ार दस के बाद की होनी चाहिए, ठीक है। चलिए अल्टीमेट आपने एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड करके सारे इंस्ट्रक्शन प्रॉपर से रीड कर लीजिए, अच्छे से तैयारी करिए, सभी बच्चों का बहुत अच्छे नंबर आने वाले हैं। और यहाँ पे अब देखना अब होगा क्या, अब बस मेरा देखो एक लाख बच्चे पास होंगे। अब देखना पेरेंट्स का, क्योंकि पेरेंट्स ने भी अकेडमी में अपना बच्चा भेजा है, अब देखते हैं क्या रिजल्ट रहने वाला है अट्ठाईस जनवरी के बाद, कितने बच्चे सेलेक्ट होते हैं, किस अकेडमी में कितने, कितने बच्चों को प्राइवेट sainik school की भेंट चढ़ाती है कौन सी अकेडमी, ये सारी चीज़ें भी सामने आएंगी, ठीक है, वो सारी चीज़ें भी आपको देखनी है। चलिए, thank you students, thank you parents.